हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं शांति जोशी, Shyama gardening में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत ही यूनिक प्लांट tecoma dikha Rahi Hoon और tecoma को हम कैसे लगाएँ, किस ढंग से इसकी केयर करें जिससे अधिक से अधिक हमारे प्लांट में फ्लावरिंग हो और हमारा प्लांट हमेशा हमारे गार्डन में बना रहे और इसको अधिक घना हम कैसे बनाएँ, ये सारी बातें हम करेंगे। अगर मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिएगा ताकि मैं आपको अपने ऐसे यूनिक प्लांट दिखा सकूँ। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं आज tecoma के बारे में। ये जो प्लांट मैंने लगाया है ये मैंने पिछले साल लगाया था, बहुत छोटा सा प्लांट मैं लेके आई थी और ये प्लांट मुझे फिफ्टी रुपीज़ में मिला था। बहुत छोटा सा था पॉली बैग में। और इस समय इसकी ग्रोथ देखिए, फरवरी से लेकर नवंबर तक ये ग्रोथ पीरियड रहता है इसका। पूरी गर्मी और बरसात भर ये फूलों से भरा रहता है और इसमें भर भर के फूल आते हैं। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है। अगर आप ज़्यादा फ्लावर वाले प्लांट की खोज में हैं और लगाना चाहते हैं तो tecoma की वैरायटी आप अपने गार्डन में लगाएँ। और इस समय ये प्लांट नर्सरी में आपको देखने को मिलेगा और कई वैरायटी नर्सरी में tecoma की मिलती है। सर्दियों में ये प्लांट आपको नहीं मिलेगा क्योंकि उस समय इसका रेस्ट पीरियड होता है और उस समय ये प्लांट आपको नहीं दे-, दिखाई देगा क्योंकि ये थोड़ी हल्की पत्तियां भी गिरा देता है। तो इस समय अगर आप अपने गार्डन में tecoma लगाना चाहते हैं तो इस समय नर्सरी में tecoma आपको काफ़ी वैरायटी में मिल जाएगी। जब हम इस प्लांट को लेके आएँ तो इसके लिए वेल्डन मिट्टी तैयार करें जिसमें चालीस परसेंट गार्डन सॉइल, तीस परसेंट सैंड और तीस परसेंट कंपोस्ट मिलाकर मिट्टी तैयार करें। कंपोस्ट में आप बर्मी कंपोस्ट या गोबर की जो सड़ी खाद होती है वो, पत्तियों की खाद जो भी आपके पास है उसे आप मिलाकर मिट्टी तैयार करें। फंगिसाइड के रूप में इसमें मिलाएं नीम की खली। नीम की खली पौधों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हमारे नीम की खली में मिल जाते हैं और फंगस से भी नीम की खली पौधों को बचाती है। पौधों की पत्तियों में और पौधों में जो शाइनिंग होती है नीम की खली से ही आती है, तो नीम की खली आप पौधों में अवश्य ही डालें। जब हम अपना पौधा लगा रहे हैं तो ये एक, अ, बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है। जितने भी फ्लावर प्लांट होते हैं वो सन लविंग होते हैं, धूप वाले होते हैं ज़्यादातर प्लांट। तो आप इसे ऐसी जगह पर रखें जहां इसे सुबह से शाम तक की धूप मिले। पाँच से छः घंटे की धूप तो इस प्लांट को मिलेगी, उतनी ज़्यादा ये फ्लावरिंग करता है।
सेमी शेड में अगर आप इस प्लांट को रख देंगे तो इसकी हाइट तो काफ़ी अच्छी हो जाएगी, बढ़ जाएगा, परंतु ये फ्लावरिंग नहीं करेगा। तो इसे आप इसे सनलाइट में रखें। जहाँ तक पानी की बात इस प्लांट में करें तो पानी भी इस प्लांट को चाहिए। मॉइस्चर बना के रखें, नहीं तो ये पत्तियाँ इसकी झुलस जाती हैं, झूल जाती हैं और ये अगर पानी इसमें समय पर नहीं पड़ेगा तो ये इसकी पत्तियाँ लटक जाती हैं और फिर आप पानी डालेंगे तो फिर से ये हरा भरा हो जाता है। तो पानी का इस प्लांट में विशेष ध्यान रखें। जिस समय फ्लावरिंग हो उस समय आप अपने गमले में देखते रहें, परंतु इसमें पानी सूखने न दें और पानी सूखेगा तो फ्लावर भी मुरझा जाएंगे और फिर प्लांट आपका धीरे धीरे ख़राब हो जाएगा। तो मॉइस्चर बना के रखें और पानी ओवर वाटरिंग इस प्लांट में ना करें। ओवर वाटरिंग से कोई भी प्लांट में फ्लावरिंग नहीं होती है और फ्लावर गिर जाते हैं, पत्तियां पीली हो जाती हैं और फ्लावर भी इसमें बन नहीं बनते हैं। तो ओवर वाटरिंग किसी भी प्लांट में ना करें। ये काफ़ी अच्छा प्लांट है और इसकी कई वैरायटी आप लगा सकते हैं। बहुत सुंदर सुंदर इसके कलर वाले फ्लावर प्लांट आते हैं। तो इसमें मेरे पास ये येलो है, ऑरेंज मैंने आपको दिखाया था। इसमें ऑरेंज और येलो की शेडिंग वाला भी प्लांट होता है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। और ये एक वेल के रूप में भी मिलता है, इसकी वाइन होती है, उसमें भी ऑरेंज कलर के फ्लावर आते हैं और वो भी घंटी नुमा होते हैं, बहुत ज़्यादा सुंदर दिखाई देती है वो वाइन भी। तो tecoma वाइन के में भी प्लांट मिलते हैं, बहुत वैरायटी है tecoma की। इसकी एक पर्पल कलर की फ्लावर वाली भी प्लांट मिलता है, वो भी मेरे पास है। वो अभी फ्लावरिंग नहीं कर रहा है इस समय, अभी नया प्लांट लगाया है मैंने, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो देखिए कितना खूबसूरत है ये, कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है इस समय, येलो कलर के फ्लावर आ रहे हैं। इस प्लांट को समय समय पर आप इसकी कटिंग करते रहें। जैसे ही ये फ्लावर सूख जाएं तो आपके जो सूखे हुए फूल हैं उनको आप कट करते रहें। वहाँ से एक ही प्लांट जो ब्रांच है उसमें से दो ब्रांचें निकल के आएंगी तो आपका प्लांट घना हो जाएगा। मैं समय समय पर जो ये सूखे हुए फूल हैं इनको कट करते रहती हूँ। जैसे ये देखिए सूख गया है, फूल हट गया है इसमें से, तो ये ऊपर की जो ब्रांच है इसको आप ऐसे कट कर दें और इसको कट करते रहेंगे, क्योंकि ये देखने में भी अच्छा नहीं लगेगा आपका प्लांट और फिर वहाँ से नई ग्रोथ भी नहीं होगी। तो इसको समय समय पर आप ऐसे काटते रहें। फूल जब झड़ जाते हैं तो आप उसके ऊपर के हिस्से को काट दें, तो उससे क्या होगा, नीचे से डबल ब्रांचें निकल के आएगी, दो ब्रांचें निकल के आएगी आपकी, तो आपका प्लांट धीरे धीरे घना हो जाएगा। और जब घना हो जाएगा तो उतनी ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग होगी और प्लांट भी देखने में अच्छा लगेगा। ये जो ये ऊपर का हिस्सा होता है ये सूख जाता है तो अच्छा नहीं लगता है देखने में।
देखिए, इस ढंग से मैं इसको काटते रहती हूँ तो ये काफ़ी घना हो गया है। आप भी जब आपके फ्लावर सूख जाएं, गिर जाएं तो आप उनको हटा दें plant में से, नहीं तो plant भी ख़राब हो जाएगा आपका। समय समय पर इस ढंग से इसकी छटाई करते रहें। जब भी आप देखें कि हमारे फ्लावर सूख गए हैं, गिर गए हैं, तो आप अपने ये इसकी टहनियाँ इस ढंग से काट दें। तो इसका जो इस समय ग्रोथ पीरियड चल रहा होता है तो ये इसमें से नई नई ब्रांचें निकालते रहता है। और ये देखिए इसके बीज भी लग रहे हैं और ये फलियां जब सूख जाएं तो आप इनको बीज से भी ग्रो कर सकते हैं और इनको कटिंग से भी आप लगा सकते हैं। और कटिंग लगाना भी बहुत आसान है। इसकी पतली सी टहनी ले लीजिए और उसको यूं ही नॉर्मल मिट्टी में लगा दें तो बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। और इसके आप कई plant इसके कटिंग से भी बना सकते हैं बहुत आसानी से। इस समय आप अगर इसकी कटिंग लगाना चाहें तो आप कटिंग से भी इस plant को बना सकते हैं। बहुत आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है। तो tecoma की कई वैरायटियाँ होती हैं, तो आप कई वैरायटी इसको लगाकर काफ़ी फ्लावरिंग ले सकते हैं। और दोस्तों, जब भी आप अपने plant को लगाएं तो समय समय पर, इसमें मैंने कोई भी ऐसा कीट कीड़ों का अटैक नहीं देखा है, पर फिर भी मैं अपने पौधों पर नीम ऑयल का स्प्रे समय समय पर करते रहती हूँ, जिससे मेरे पौधे साफ़ सुथरे और बहुत अच्छे बने रहते हैं। आपने देखा होगा जितने भी plant मैंने आपको दिखाए तो मेरे plant काफ़ी स्वस्थ हेल्दी रहते हैं और इसमें कोई भी कीड़ों का अटैक नहीं होता है। तो इस समय बरसात काफ़ी है तो ओवर वाटरिंग जब plant में हो जाती है तो plant का ख़राब होने का डर रहता है। तो जब लगातार बारिश से आप अपने पौधों को ऐसी जगह पर रखें जिसमें हमेशा इसमें पानी ना भरा रहे, पानी हमेशा भरा रहेगा तो ये plant ख़राब हो जाएगा। तो ज़्यादा बारिश भी पौधों के लिए नुकसानदायक होती है। तो उस समय आप अपने पौधों को की जगह चेंज कर सकते हैं और बारिश बंद होने पर फिर से आप उसको रख सकते हैं। लगातार बारिश होते रहेगी और ड्रेनेज अच्छा है तब तो पौधों को कोई ख़राबी नहीं है। अगर पानी गमले में स्टोर हो गया है तो पौधा आपका ख़राब हो जाएगा और ये फूल भी सब झड़ जाएंगे और अच्छा दिखाई नहीं देगा, धीरे धीरे plant पीला होने लगेगा। ज़्यादा बारिश से plant की जो फूलों की पत्तियां होती हैं और फूलों plant की पत्तियां होती हैं वो येलो हो जाती हैं और plant ख़राब हो जाता है। तो बारिश ज़्यादा ओवर वाटरिंग भी plant के लिए सही नहीं है, तो इसे ज़्यादा बारिश में भी से भी आप बचाएं और धूप में रखें तो बहुत अच्छी ये फ्लावरिंग करेगा। समय समय पर आप इसको कट करते रहें। नवंबर और दिसंबर दो महीना ये रेस्ट पीरियड में रहता है, तो उस समय आप इस plant की कटिंग कर सकते हैं। आप इसकी कटिंग कर दें और फरवरी आते आते फिर से इसकी ग्रोथ हो जाएगी। और इसे ऐसी जगह पर रखें जहां पर इसे डायरेक्ट इसके ऊपर पाला ना पड़े। अगर इसमें पाला पड़ेगा तो ये plant ख़राब हो जाएगा, झुलस जाएगा और फिर ग्रोथ लेने में इसको काफ़ी टाइम लगेगा। तो इसको पाले से भी बचाना है, तो आप इसे ऐसी जगह पर रखें इसके ऊपर पाला ना पड़े और धूप इस plant को मिलते रहे और अब पानी भी आप इस plant को देते रहेंगे तो ये plant हमेशा आपके गार्डन में बना रहेगा और फिर फरवरी आते ही इसमें ग्रोथ शुरू हो जाएगी। देखिए बहुत सुंदर दिखाई देता है ये प्लांट। तो आप इसकी कई वैरायटियाँ हैं, सब वैरायटी आप इसकी लगा सकते हैं और हमेशा इससे फ्लावरिंग ले सकते हैं और आपका गार्डन भी कलरफुल हो जाएगा। बहुत कलर के प्लांट मिलते हैं और जब बहुत सारे कलर फ्लावर के हो जाते हैं तो गार्डन भी सुंदर दिखाई देता है। देखिए सुंदर दिख रहा है बहुत। Thank you.